Surya dubne se pahle kisan khet jot chukega। इस सेंटेंस की english जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों, ऐसे सेंटेंस को english में ट्रांसलेट करने के लिए सेंटेंस के इस पार्ट से ट्रांसलेट करना शुरू करते हैं पहले, यानी कि जो कार्य पहले होगा। इसमें क्या है, पहले किसान खेत जोत चुकेगा, इसकी english पहले लिखेंगे। तो ये futureperfect का अफर्मेटिव सेंटेंस है। तो futureperfect tense के अफर्मेटिव सेंटेंसेस को english में ट्रांसलेट करने का नियम होता है, पहले सब्जेक्ट लिखते हैं और इस सेंटेंस का सब्जेक्ट है किसान, तो किसान को english में फार्मर कहते हैं। तो पहले लिखेंगे द फार्मर, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लगाना है विल हैव, उसके बाद लिखना है वर्ब का थर्ड फॉर्म और इस सेंटेंस का वर्ब है जोत चुकेगा, यानी कि जोतना को english में प्लाउ कहते हैं, प्लाउ का थर्ड फॉर्म होता है प्लाउड। उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखेंगे और इस सेंटेंस का ऑब्जेक्ट है खेत, तो प्लाउड के बाद लिखेंगे द फील्ड, खेत को english में फील्ड कहते हैं तो द फील्ड लिखेंगे। उसके बाद पहले की english लिखेंगे बिफोर, उसके बाद सूर्य डूबने से की english लिखना है यानी सनसेट। सूर्य डूबने या सूर्यास्त को english में कहते हैं सनसेट। तो सूर्य डूबने से पहले किसान खेत जोत चुकेगा, इस सेंटेंस की english होती है the farmer will have ploughed the field before sunset. The farmer will have ploughed the field before sunset. तो दोस्तों, ऐसे और भी सेंटेंसेज का english translation वीडियो देखने के लिए इस चैनल के playlist में जाएं और यदि आप चैनल पर नए हैं तो रोज़ाना translation सीखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।